कि नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं फार्म टोक और मैं जैपाल सिंग्रा ठोड हर घर देशी गोवन्स हर खूटे देशी गोवन्स इसी मुहिम को पुरा करने के लिए आज के वीडियो दो देशी गोवन्स की लाइव मिल्किंग पर है यह आप खाली बाल्टी देख सकते हैं दोनों गायों की मैं आज आपको लाइव मिल्किंग दिखाऊंगा आप इस वीडियो को सुरू से लेकर अंत तक कम्प्लीट देखि साथ ही साथ अगर आज आप इस चैनल पर नए हैं तो इससे सब्सक्राइब जरूर से कर लें और नजदीक दिये गए बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि नोटिफिकेशन भी ऐसे वीडियो की आपको सबसे पहले मिले हमारी मुहिम है कि हम हर घर तक देशी गोवस इस या ओभ आप देख सकते हैं ऐसी रइर गायों के वीडियो मैं अक्सर आप के लिए लेकर आता रहता हूं यह जो आप अगाय करें यह गदरी राठी है गद्री राठी हम उस गाय को कहते हैं जिन में दो कोलर का कॉम्बिनेशन रहता है राठी नसल में जैसे इसके अंद इस गाय के सिंग नहीं है यानि कि यह बिना सिंगों की गाय है आप इसके हमकी साइज देख सकते हैं जो आप पुठे की चोड़ाई और जो बोडी का स्ट्रक्चर आप देख पा रहे हैं यह बेदी शांदार और सुन्दर कलर के साथ है ऐसे कलर आपको काफी कम देखने को मिल करेंगे आप रेयर जो गाये जो बेद सुन्दर हैं और जो दुदारू भी है ऐसी गाये खेरी दे तभी आपके लिए देशी गोवन्स के लिए मन में प्रेम उम्ड़ेगा आप देख सकते हैं चोड़ा माथा गाये का बड़ा गलकंबल लंबी नाभी और शांदार गुच घंए किसी मामले में आपको इनमें दूच चाहरे दो सै पांज लीटर कम मिलेगा लेकिन आपको यहाई टू को इनका मिलक मिलेगा जो आपके लिए स् sulphur 부분 concern सात यह आपके परिवाई जनों के लिए भी यह सिर्ध्वास यंदे और गर जो आपकी कि इम्मuno置 को भी बढ़ाए साथ इसाथ बिमारियों से लड़ने की छमता को भी वर्दी करेगा ऐसी गाय टीकू राम जी जो विलेज का मिन्पुरा डिस्टिक्स श्रीकंगानेगर के रहने वाले हैं वैसेल के लिए अगलेवल कर वा रहे हैं इनका मुबाइल नमर है 7627058169 इन मुबाइल नमर पर संपर करके आप ऐसी और गायों के वारे में भी जानकाही ले सकते हैं आति साथ इसाथ इन गायों की live milking आगर आप वीडियो कॉलिंगeld देख सकते हैं लेकिन मेरा मानना है कि आप यहां प्रेजेंट हो टोνकेdai कारी में दे दूं यह सेकंड लेक्टेशन की गाये दूसरे ब्यात में हैं दो दिन गाये में हुए हैं और इसके नीचे फीमेल काफ है दस लीटर दूद अभी तयार है और उम्मीद 14 लीटर की आप यह देख सकते हैं दूसरी बालती खाली दिखा रहे हैं इसकी भी मैं आपक की है जो काफी जायज प्राइज लगती है इस दूसरी गाये की वीडियो की भी स्पीड थोड़ा फास कर रहा हूं लाई मिलकिंग की ताकि आपका अधिक समय नश्ट ना हो जो पहले मैंने गाये दिखाई है वो बिना सिंगों की है साथ ही न्याने वाली गाये है जो दूस इस गाये जैसा हमें टीकूराम जी ने बताया कि दो दिन की ब्याईवी होने के बाद भी खीस की इसमें दो बाल्तियां लगबग भर दी है इसके नीचे फीमेल काफ है जो राठी नसल की है यह थर्ड लेक्टेशन की गाये यानि कि अपने तीसरे ब्यात के अंदर है साथ इसके थनों का साई जो शेप है वह भी काफी उंदा है लंबे पूच के अंदर जो गुच्छेदार पूच है जो नीचे जमीन को टच होती हुए है साथी लंबी नाभी आप देख सकते हैं जो पुठे के चोड़ाई है वह भी काफी अधिक है ऐसी गाई दुदारू म साथ लीटर दूद खीस में दिया है यानि कि दोनों समय का 14 लीटर के आसपास खीस अभी इसका तयार है जब तक आप यहाँ पर लाई मिल्किंग के लिए खुद अपने आच से मिल्किंग के लिए पहुचेंगे तब तक यह गए 14 से 15 लीटर तक दूद तयार कर लेगी इस गायों के लिए ऐसी जो कीमत है वह जायज लगती है आप देख सकते हैं आप यहाँ पर प्रजेंट हो कर लाई मिल्किंग करके देखें मुझे आसा है कि आज के वीडियो दोनों आपको पसंद आया होंगे पसंद है तो इसे लाइक जुरूर कीजेगा धन्यबाद दोस्तो झाल